हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अहमद खान और मैं आप लोगों को वेलकम करता हूं अपने चैनल पे। हम लोगों ने लास्ट वीडियो में types of matrices डिस्कस की थी। हमने transpose of a matrix तक जो है वो topic types of matrices discuss कर लिए थे। अब हम लोग उसको ही कंटिन्यू करेंगे और next type of matrices which we are going to discuss is negative of a matrix. यानी Negative ऑफ matrix क्या है, सबसे पहले इसकी Definition देख लेते हैं। It says that let A be a matrix, यानी ए कोई भी एक matrix है, ठीक है। Then it's negative, यानी उसका Negative जिसको हम लिखते हैं negative of A is obtained by changing the signs of all the entries of A। यानी अगर आप किसी भी matrix की सारी की सारी एंट्रीज का साइन चेंज कर दें then that matrix will be called the negative of that matrix. इसकी मैं आपको एग्जांपल लेकर दिखा दूंगा और आपको आसानी से समझ में भी आ जाएगा कि what does it mean, यानी इस Definition का मतलब क्या है। जैसे मान लीजिए कि आपके पास ए जो है ना दैट इज इक्वल्स टू एक matrix है जिसकी एंट्रीज हैं one, minus two, three and four, ठीक है। ये इसकी एंट्रीज है मान लीजिए ए matrix की। अब इसका Negative ऑफ ए क्या बनेगा, then negative of A will be equal to what, इसके सारे साइंस जो टर्म्स है ना, इसकी सारी जो एंट्रीज हैं सॉरी, उनके आप साइंस चेंज कर दीजिए। यानी फर्स्ट एंट्री इसकी थी वन, उसका आप साइन चेंज करके क्या कर देंगे माइनस वन, ठीक है। सेकेंड एंट्री इसकी देखिए क्या थी, माइनस टू थी, उसको आप क्या कर देंगे प्लस टू थी। यानी जो Negative है उसको पॉजिटिव कर दें और जो पॉजिटिव है उसको Negative कर दें, यानी उनका साइन चेंज कर दें। अच्छा, पॉजिटिव थ्री था तो मैं इसको Negative थ्री कर देता हूँ और पॉजिटिव फोर था इसको मैं Negative फोर कर देता हूँ। तो ये देखें, this is called negative of a matrix basically, ठीक है। This is called negative of a matrix, यानी सारी की सारी जो टर्म्स हैं उनका आप साइन चेंज कर दें तो जो आप matrix को साइन चेंज करने के बाद जो आपको matrix मिलेगा that will be called the negative of that matrix, ठीक है। अच्छा, इसके साथ हम लोग अगली Definition पे चलते हैं, that is called Symmetric matrix, ठीक है। अब ऐसा square matrix, a square matrix in is symmetric if if it is equal to its transpose. यानी अब इसमें बड़ा ही आसान सा ये समझ में शायद आपको Definition में इशू हुआ हो, लेकिन ये बहुत ही आसान सी लॉजिक है, मैं आपको समझा देता हूँ। वो कह रहा है कि कोई भी Square Matrix है, अगर वो अपने ट्रांसपोज के इक्वल है, यानी matrix और उसके ट्रांसपोज लेने के बाद जो matrix हमें मिलता है वो दोनों इक्वल हो एक दूसरे के, यानी ट्रांसपोज करने से अगर कोई फर्क उस matrix पे नहीं पड़ता, then that matrix is called a symmetric matrix. जिसकी मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे यहाँ पर मैं एक matrix लेता हूँ एम, ठीक है, और इसकी मैं एंट्रीज ले लेता हूँ। एंट्रीज आर वन टू थ्री, वन टू थ्री, ठीक है, और negative two minus one four, two minus one four और थ्री फोर ज़ीरो, ठीक है, थ्री फोर एंड ज़ीरो, ये इसकी एंट्रीज हैं। अच्छा, अब ये Square Matrix है। Square Matrix क्यों है? क्योंकि इसके अंदर तीन ही रोज हैं और तीन ही कॉलम्स हैं, तो इसकी वजह से ये Square Matrix है। अच्छा, अब इसका आप ट्रांसपोज ले लीजिए, ठीक है, एम ट्रांसपोज मालूम कीजिए, यानी इसकी रोज को कॉलम। अब देखिए मैं इसकी row by row, row by row और कॉलम बाय कॉलम इसको मैं चेंज करता हूँ, यानी इसकी फर्स्ट रो है वन टू थ्री, इसकी फर्स्ट रो है ना, तो मैं इसको एज अ कॉलम लिख लेता हूँ, ठीक है। तो ये देखें इसके ट्रांसपोज में पहला कॉलम क्या आ जाएगा, वन टू और थ्री। अच्छा, इसकी सेकंड रो जो है वो क्या है, यहाँ पर मैं देख सकता हूँ it is two minus one and four, ये सेकंड रो है इसकी, इसको भी मैं कॉलम की तरह लिख लेता हूँ, यानी क्या बन जाएगा, बन जाएगा टू माइनस वन एंड फोर। इसी तरह इसकी थर्ड जो रो है उसको भी मैं कॉलम की तरह लिख लेता हूँ, देखिए थ्री फोर और ज़ीरो है, इसको मैं कॉलम में चेंज कर लेता हूँ, तो मेरा लास्ट कॉलम यानी थर्ड कॉलम क्या बनेगा, थ्री फोर और ज़ीरो। तो देखें अब आप अगर यहाँ पर देखें तो इसके ट्रांसपोज करने के बाद, यानी इसकी सारी रोज को मैंने कॉलम में चेंज किया one by one, but still इसकी सारी की एंट्री, सारी की सारी एंट्री जीरो इक्वल है, सॉरी इक्वल है। जैसे देखिए one is equals to one, यहाँ पर आप देखें one is equals to one, two is equals to two, इसी तरह थ्री is equals to three, और ये सारी की सारी एंट्रीज क्या है आपस में इक्वल है। तो ये मेरा कहने का मतलब है कि ट्रांसपोज करने से अगर कोई matrix पे कोई चेंज पैदा नहीं हो रहा, then that matrix is called a symmetric matrix. उम्मीद है आपको ये Definition समझ में आ गई होगी। अच्छा, next type of matrix is what, it is a diagonal matrix. अच्छा, याद रखिए Diagonal से ही आपको Scalar Matrix की बात समझ में आएगी और इसी से ही Identity matrix समझ में आएगा, तो इसका कॉन्सेप्ट ज़रा ध्यान से समझना है, ठीक है। Diagonal matrix is a square matrix, ठीक है, अगेन इसमें नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स इक्वल होते हैं। Is called a diagonal matrix if at least any one of the entries of its diagonal is not zero and not diagonal entries must be equal to zero. अब इसकी मैं आपको एक मिसाल लेकर दिखाता हूँ कि Diagonal एंट्रीज होती कौन-कौन सी हैं, ठीक है। जैसे मेरे पास एक matrix है ए, ठीक है, और इसके अंदर मेरे पास एंट्रीज हैं, ये है ए वन वन, ये है A one two, A one three, ठीक है। First row first column, second column, third column, इसी तरह A second row first column, second row second column, second row and third column, इसी तरह third row first column, third row second column and third row third column, ठीक है। ये मेरे पास एंट्रीज बन रही हैं। अब अगर आप यहाँ पर देखें तो ये जो, ये जो एंट्रीज है ना, ये, ये इसकी Diagonal एंट्रीज कहलाती हैं, यानी A one one, A two two और ए थ्री थ्री, ये क्या कहलाती हैं, इसकी Diagonal एंट्रीज कहलाती हैं, ठीक है। ये इसकी Diagonal एंट्रीज कहलाती हैं। ये, ये वाली देखिए, मैं आपको एक और बार रब करके दिखाता हूँ।
ये entries A one one, A one one, A two two, A three three, ये क्या है, इनकी Diagonal एंट्रीज हैं, ये जो एंट्रीज हैं ये ये Diagonal एंट्रीज कहलाती हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये जो Diagonal एंट्रीज है ना आपके पास, ये जो है आपको, हाँ, तो ये जो Diagonal एंट्रीज है ना, इनमें से कोई भी एक एंट्री नॉन जीरो हो तो ऐसा matrix क्या कहलाता है, Diagonal matrix कहलाता है। जिसकी मैं आपको एक मिसाल दे देता हूँ। यहाँ पर मैं एक matrix ले लेता हूँ, for example that is M which is equals to one five, और देखें इसके Diagonal के अलावा, यानी ये जो Diagonal एंट्रीज हैं इसके अलावा ऊपर और नीचे जितनी भी एंट्रीज होंगी वो सब ज़ीरो हैं, तो this is a diagonal matrix, ठीक है। और ये Square Matrix भी है क्योंकि इसका ऑर्डर क्या है, टू बाय टू, यानी दो रोज और दो कॉलम्स है, ओके। इसी तरह मैं एक और matrix ले लेता हूँ, फॉर एग्जांपल बी, ठीक है, ये भी Diagonal matrix मैं एग्जांपल आपको देने के लिए ले रहा हूँ, ओके। इसकी एंट्रीज मैं ले लेता हूँ one two and two for example, और बाकी सारी एंट्रीज मैं क्या ले रहा हूँ, देखें ज़ीरो ले रहा हूँ। तो सिर्फ और सिर्फ इसके Diagonal में नॉन ज़ीरो एंट्रीज हैं, बाकी उसके अलावा नॉन Diagonal जितनी भी एंट्रीज हैं वो सब की सब क्या है, ज़ीरो हैं। तो ऐसा matrix क्या कहलाता है, Diagonal matrix कहलाता है, ओके। अच्छा, इसी से आपके पास आती है डेफिनेशन स्क्वायर Scalar Matrix की, ठीक है। Scalar Matrix भी टाइप है Diagonal matrix की। अब ऐसा Diagonal matrix हो, ठीक है, ऐसा diagonal matrix is called scalar matrix if all the diagonal entries are same and non-zero, यानी ऐसा Diagonal matrix हो जिसकी सारी की सारी जो एंट्रीज हैं वो सेम हो। जिसकी मैं एक जनरल एग्जांपल ले लूं, अगर मैं लूं टू बाय टू के अंदर तो इस तरीके का, यानी के कोई भी एक नंबर है और आप देखें Diagonal में दोनों में के एंट्री है। इसी तरह अगर थ्री बाय थ्री में लूँ तो के, के और के, बाकी सारी एंट्रीज ज़ीरो ले लूँ मैं, ठीक है। तो आसान लफ्ज़ों में बात समझने की यह है कि आपके पास जो Diagonal एंट्रीज होंगी ना वो सब की सब सेम होंगी, और ऑफ कोर्स जो Diagonal matrix की कंडीशन है कि Diagonal एंट्रीज के अलावा सारी की सारी ज़ीरो होंगी, ठीक है। अब इसकी मैं एक एग्जांपल भी ले लेता हूँ, ये तो मैंने आपको इन जनरल एग्जांपल दी है ना, अब मैं इसकी आपको एक एग्जांपल बना के दिखा देता हूँ। थ्री बाय थ्री matrix में ले लेता हूँ फॉर एग्जांपल ए, ठीक है, ए जो है वो इक्वल है नाइन नाइन नाइन, ये देखें सारे Diagonal एंट्रीज इसकी इक्वल हैं और उसके अलावा सारे के सारे एलिमेंट्स ज़ीरो हैं। तो समझ में हमें क्या आया कि देखें Diagonal matrix तो ये है, ठीक है, चूंकि इसके Diagonal में एंट्रीज हैं नॉन ज़ीरो और उसके अलावा सारी ज़ीरो हैं, और ये Square Matrix भी है, ये तो हो गई Diagonal matrix की कंडीशन। लेकिन अगर Diagonal matrix होने के बाद आपकी सारी की सारी Diagonal एंट्रीज इक्वल हो, यहाँ पर आप देखें Diagonal में सब में नाइन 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 आ रहा है, तो अगर ऐसी कंडीशन हो then the matrix is called a scalar matrix, ठीक है, ये याद रखिएगा। इसी तरह मैं आगे चलता हूँ, हमारी जो लास्ट टाइप ऑफ matrix है which is called the identity matrix.
जिसकी Definition हमें क्या समझाती है that a diagonal matrix, again देखिए Diagonal matrix होगा, फिर उसके बाद क्या कहता है, a diagonal matrix is called identity और unit matrix if all the diagonal entries are one and is denoted by I. ठीक है, यानी हमें याद है नल matrix को हम किससे लिखते थे, कैपिटल ओ से, तो और हम identity matrix को किससे लिखेंगे, डिनोट करेंगे कैपिटल I से। ठीक है, और क्या कह रहे हैं कि Diagonal matrix की कंडीशन पूरी करने के बाद अगर matrix की सारी Diagonal एंट्रीज वन हो तो वो matrix क्या कहलाता है, identity matrix, या फिर आप उसको Unit Matrix भी कह सकते हैं। For example three by three order का अगर मैं एक Identity या Unit Matrix ले लूँ तो इसकी कंडीशन क्या होती है, देखिए पहले तो Square Matrix होना चाहिए, तो देखें इसके अंदर कितनी रोज हों, यानी जितनी रोज उतने कॉलम्स, तो तीन रोज मैंने लिए हैं तो तीन ही इसके अंदर क्या होंगे, कॉलम्स होंगे। अच्छा, इसकी Diagonal में एंट्री सारी की सारी वन होनी चाहिए, ये हमारी कंडीशन है। ठीक है, इसी तरह और Diagonal की, Diagonal matrix की कंडीशन है कि Diagonal एंट्रीज के अलावा सारी की सारी नॉन Diagonal एंट्रीज क्या होती हैं, ज़ीरो होती हैं। तो देखिए सारी नॉन Diagonal एंट्रीज यहाँ पर क्या है, मैं आपको हाईलाइट करके दिखाता हूँ कि सारी नॉन Diagonal एंट्रीज, ये देखें ये नॉन Diagonal एंट्रीज सारी की सारी क्या है, ये सब नॉन Diagonal है ना, तो ये सारी की सारी ज़ीरो हैं। और जो सारी की सारी Diagonal एंट्रीज हैं वो देखें यहाँ पर क्या है, वो सारी की सारी क्या है, वन है। तो ये देखें दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं, Diagonal matrix की भी हो रही हैं, और फिर उसके बाद फर्दर कंडीशन कि इसके Diagonal एंट्री सब की सब वन है, तो इसलिए ये identity matrix है। इसकी ही मैं एक, एक और एग्जांपल बना के देता हूँ टू बाय टू matrix में कि Diagonal एंट्रीज क्या है, वन वन और उसके अलावा नॉन Diagonal जीरो जीरो। तो आप ये देख सकते हैं ये दोनों identity matrix की Definition है। अच्छा, इसके बाद मैं बात कर लेता हूँ नोट की, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन कर लीजिए, यानी याद रखिएगा कि scalar matrix and identity matrix are diagonal matrices. यानी अगर आपको कोई एग्जाम्पल दे Scalar Matrix की और पूछे कि बताओ क्या ये Diagonal matrix है, तो आप बिल्कुल कहेंगे yes, because of it scalar matrix आपने Diagonal matrix की में से ही आ, निकाला है, it is a type of diagonal matrix. Okay, तो स्केलर और identity matrix दोनों के दोनों Diagonal Matrices होते हैं। And every diagonal matrix is not scalar और identity matrix. ठीक है, जरूरी नहीं है कि हर Diagonal matrix या तो स्केलर हो या फिर Identity matrix हो। इसकी भी मैं आपको एक मिसाल लेकर समझा देता हूं। देखिए मैं एक matrix ले रहा हूं बी, ठीक है, जिसके अंदर मैं एंट्रीज लेता हूं zero five one and zero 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 zero. ठीक है, अब आप ये देखें ये एक Diagonal matrix है, क्यों है वो भी मैं आपको अभी समझा देता हूँ। देखिए ये Diagonal matrix इसलिए है क्योंकि इसके अंदर थ्री रोज हैं और तीन ही कॉलम्स हैं, तो यानी ये Square Matrix हो गया। ठीक है, Square matrix होने के बाद सेकंड कंडीशन क्या होती है, इसके Diagonal में नॉन जीरो एलिमेंट है, देखें फाइव भी है और वन भी है, तो ये नॉन जीरोज हैं, तो इसकी वजह से ये diagonal matrix तो है, मगर ना ही ये Scalar Matrix की कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है और ना ही Identity matrix की कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है। तो हम ये कह सकते हैं it is, it is not a scalar, it is not a scalar nor a identity matrix. ठीक है, ये बात समझ लीजिए, ज़रूरी नहीं है कि अगर कोई matrix diagonal matrix है तो वो स्केलर या Identity matrix होगा। तो उम्मीद है आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा और वीडियो भी समझ में आ गई होगी। अगर आपको टॉपिक क्लियर हो गया हो तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को like करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको और भी ऐसी वीडियोस मिलती रहें। ठीक है, और इस वीडियो को like करें, अपनी रिव्यूज कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। आपका अपना Ahmed Khan from the channel Tutor and Mentor signing off. Thank you, खुदा हाफिज़।